सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा बारह की सर्जना पुस्तक के तीसरे अध्याय रहीम रहीमदास का अध्ययन करेंगे। रहीम जी ने नीति के दोहे लिखे हैं। नीति से तात्पर्य बच्चों, इन्होंने हमें नैतिक शिक्षा देने के लिए दोहों की रचना की कि मनुष्य को किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए, किस प्रकार से अपने जीवन में किन किन चीज़ों को अपनाना चाहिए और किन चीज़ों का त्याग करना चाहिए। इसी से संबंधित रहीमदास के दोहे हैं। रहीमन देखी बड़ेन को लघु न दीजिए डारी, जहाँ काम आवे सुई कहा करे तलवारी। रहीमदास जी कहते हैं, देखी बड़ेन को, बड़ेन यानी बड़ों को, कि बड़े को देखकर लघु न दीजिए डारी। लघु यानी छोटा, छोटे का त्याग नहीं करना चाहिए, क्योंकि जहाँ काम आवे सुई, कि जहाँ पर सुई का काम होता है वहाँ पर तलवारी, तलवारी यानी तलवार, तलवार कुछ भी नहीं कर सकती है। कि जिस प्रकार किसी चीज़ को जोड़ना है, सीलना है, तो उसके लिए हमें सुई की आवश्यकता होती है। वो देखने में तो बहुत छोटी है, लेकिन फिर भी वो दो बिगड़ी हुई चीज़ों को, टूटी हुई चीज़ों को जोड़ने का काम करती है। वहाँ पर तलवार बड़ी होने पर भी अपना महत्व नहीं रखती है। इसी प्रकार से मनुष्य को सदैव इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि कोई बड़ा और कोई छोटा नहीं होता है, जबकि उच्च कोटि में उत्पन्न होना या उच्च जाति का होने से कुछ भी नहीं होता, चाहे कोई बड़ा है चाहे कोई छोटा है, सभी का अपनी अपनी जगह महत्व होता है। इसलिए छोटे को छोटा समझकर उसके महत्व को कम नहीं आंकना चाहिए। एके साधे सब सधे, सब साधे सब जाए, रहीमन मूल ही सींची वो फूले फले अघाए। एके साधे सब सधे, भी एक लक्ष्य की ओर चलने पर सब लक्ष्य सब काम पूरे हो जाते हैं। सब साधे सब जाए, और सभी तरफ भागने से सभी काम अधूरे रह जाते हैं। रहीम दास जी कहते हैं, मूल ही सींची वो, मूल ही यानी पेड़ की जड़ को, मूल होता है जड़, कि जड़ को सींची वो यानी सींचना, सींचने से वो वृक्ष जो है वो फल और फूलों से अघाए यानी लद जाता है। रहीम दास जी का कहना है कि एक लक्ष्य पर मनुष्य को सदैव रहना चाहिए। जब वो एक लक्ष्य पर चलता है तो उसके सारे लक्ष्य पूरे हो जाते हैं। लेकिन अलग एक ही व्यक्ति सब चारों तरफ अलग-अलग रास्तों पर चलने का प्रयास करता है, अलग-अलग लक्ष्यों की तरफ चलने का प्रयास करता है, तो वो सभी काम अधूरे रह जाते हैं। जिस प्रकार से पेड़ की जड़ को लगातार पानी डालने से वो पेड़ जो है वो फल और फूलों से भर जाता है।
कदली सीप भुजंग मुख स्वाति एक गुण तीन, जैसी संगति बैठिए तैसो ही फल दीन। कदली यानी केला, सीप यानी सिप्पी, भुजंग होता है सांप, स्वाति स्वाति नक्षत्र, कि स्वाति नक्षत्र एक है, यानी स्वाति नक्षत्र की एक बूंद जो है वो केले में, सीप में और भुजंग यानी सांप के मुख में, तीनों के मुख में एक ही स्वाति नक्षत्र की बूंद गिरती है, लेकिन गुण तीन यानी तीन रूपों में वो परिवर्तित हो जाती है। केले पर जब गिरती है तो केले का फल पक जाता है और सीप पर में गिरती है तो वो सीप में मोती बन जाता है और भुजंग मुख और सांप के मुख में जब गिरती है तो वो विष बन जाती है। इसी प्रकार से मनुष्य भी जैसी संगति बैठिए कि जिस प्रकार की संगति में बैठता है तैसो ही फल दीन, वैसा ही फल उसे प्राप्त होता है। कि अगर हम अच्छी संगति में रहेंगे तो हमें लोग अच्छा ही समझेंगे और हमें अच्छे गुणों का विकास होगा और बुरी संगति में बैठने पर मनुष्य में दुर्गुणों का विकास होता है। ऐसे ही वही स्वाति नक्षत्र की बूंद केले में गिरती है तो फल बन जाती है, सीप में गिरती है तो मोती बन जाती है और जब सांप के मुख में गिरती है तो वो विष बन जाती है। रहीम दास जी कहते हैं इसी प्रकार जैसी संगति में मनुष्य रहता है वैसा ही उसे फल प्राप्त होता है। काज परे कछु और है, काज सरे कछु और, रहीमन भंवरी के भये नदी सिरावत मोर। काज परे कछु और है, काज यानी काम, काम पड़ने पर कुछ और स्थिति होती है और काज सरे, सरे यानी पूरा हो जाना, और जब काम पूरा हो जाता है तो कुछ और स्थिति हो जाती है। रहीमन भंवरी के भये, भंवरी होता है फेरे। रहीम दास जी कहते हैं कि जब फेरे पूरे हो जाते हैं, नदी सिरावत मोर, मोर होता है मोड़, सिरावत यानी तैरा देना, कि जो दूल्हे के सिर पर मोड़ बांधा जाता है, फेरे पूरे होने पर वो नदी में तैरा दिया जाता है। अर्थात रहीम दास जी का कहना है बच्चों कि इसके माध्यम से हमें वो ये शिक्षा देना चाहते हैं कि मनुष्य को जब किसी से कोई काम होता है, मतलब निकालना होता है, तो वो उसका, उसको बहुत अधिक महत्व देता है और जब काम निकल जाता है, स्वार्थ पूरा हो जाता है, तो वो उसका कोई महत्व नहीं समझता है। जिस प्रकार से फेरे होने तक तो मोड़ को दूल्हे के सिर पर बांधा जाता है और जब फेरे पूर्ण हो जाते हैं तो उस मोड़ को नदी में तैरा दिया जाता है।
जो रहीम उत्तम प्रकृति का करी सकत कुसंग, चंदन विष व्यापत नहीं लपटे रहत भुजंग। जो रहीम उत्तम प्रकृति, रहीम दास जी कहते हैं जो उत्तम प्रकृति के यानी जिनका स्वभाव उच्च कोटि का होता है, अच्छा होता है, का करी सकत कुसंग, कुसंग यानी बुरी संगति, उनका बुरी संगति क्या कर सकती है। चंदन विष व्यापत नहीं लपटे रहत भुजंग, जिस प्रकार चंदन के वृक्ष पर सांप, भुजंग होता है सांप, सांप लपटे यानी लिपटे रहते हैं, लेकिन फिर भी चंदन के पेड़ में विष व्यापत यानी विष चंदन जहरीला नहीं होता है। कहने का तात्पर्य ये है बच्चों कि जिस प्रकार से चंदन के वृक्ष पर सदैव सांप लिपटे रहते हैं, फिर भी उस चंदन के वृक्ष में उतनी ही खुशबू आती रहती है और उसमें जहर बिल्कुल भी नहीं होता। इसी प्रकार जो उच्च कोटि के मनुष्य होते हैं या सज्जन पुरुष होते हैं, उनमें बुरी संगति वाले लोगों के साथ रहने पर भी वो बुरी संगति उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती है। रूठे सुजन मनाइए, जो रूठे सो बार, रहीमन फिरी फिरी पोइए, टूटे मुक्ताहार। रूठे सुजन, सुजन यानी सज्जन पुरुष, कि यदि हमसे कोई सज्जन पुरुष अच्छा व्यक्ति रूठ जाए तो हमें उसे सौ बार भी मना लेना चाहिए। रहीमन फिरी फिरी पो ये रहीमदास जी कहते हैं मुक्ताहार, मुक्ताहार यानी मोतियों का हार। जब मोतियों का हार टूट जाता है तो उसे हमें बार बार पो लेना चाहिए। यहाँ पर पुनरुक्ति अलंकार है फिरी फिरी में, और चंदन विष व्यापत नहीं वाले में उदाहरण अलंकार है कि रूठे सुजन मनाइए, कि रूठे हुए अच्छे पुरुषों को हमें, अच्छे लोगों को मना लेना चाहिए। यदि वो सौ बार भी रूठते हैं तो भी हमें उन्हें मना लेना चाहिए, क्योंकि जिस प्रकार से मोतियों का हार यदि टूट जाता है तो हम उसे बार बार पिरो लेते हैं, ऐसे ही अच्छे लोगों की संगति भी हमारे लिए अच्छी ही होती है। तरवर फल नहीं खात है, सरवर पिहई न पान, कही रहीम पर काज हित, संपत्ति संचही सुजान। तरवर फल नहीं खात है, तरवर यानी वृक्ष, कि वृक्ष अपने फल नहीं खाता है। सरवर, सरोवर यानी सरोवर, सरोवर पान, पान यानी पीना, सरोवर अपना पानी नहीं पीता है।
कही रहीम पर काज हित, रहीम दास जी कहते हैं पर काज यानी दूसरों के काम करने के लिए, दूसरों के हित यानी भलाई के लिए, संपत्ति संचही सुजान, सुजान यानी सज्जन पुरुष, संचही यानी संचित करना, कि धन का संपत्ति यानी धन, कि सज्जन पुरुष दूसरों के लिए संपत्ति को संचित करते हैं। रहीम दास जी कहते हैं कि जिस प्रकार से वृक्ष अपने फल नहीं खाता, सरोवर अपना पानी नहीं पीता, उसी प्रकार से सज्जन पुरुष जो होते हैं वो दूसरों के लिए, सज्जन पुरुष दूसरों के लिए धन का संचय करते हैं, दूसरों के लोगों की भलाई के लिए धन का संचय करते हैं। थोथे बादर कुंवार के जो रहीम गहरात, धनी पुरुष निर्धन बहे करे पाछली बात। थोथे बादर कुंवार के, कुंवार होता है आश्विन का महीना, कि आश्विन के महीने के बादर यानी बादल, बादल क्या होते हैं? थोथे, थोथे यानी उनमें पानी नहीं होता है। रहीम दास जी कहते हैं गहरात, गहरात यानी उमड़ घुमड़ कर आना, कि जिस प्रकार आश्विन मास के बादल उमड़ घुमड़ कर आते हैं किंतु वो थोथे होते हैं, उनमें पानी नहीं होता है। इसी प्रकार से धनी पुरुष, धनी पुरुष यानी धनवान व्यक्ति जो है जब निर्धन गरीब भय यानी हो जाता है तो वो करे पाछली बात, तो फिर वो अपनी पाछली यानी पिछली बातों को दोहराता रहता है कि जिस प्रकार से आश्विन मास के बादल उमड़ घुमड़ कर तो बहुत आते हैं लेकिन उनसे वर्षा नहीं होती है, वैसे ही धनवान पुरुष जो होते हैं वो जब गरीब हो जाते हैं तो वो अपने पीछे की बातों को दोहराते रहते हैं। रहीमन असुआ नैन ढरी जिय दुख प्रगट करे, जाहि निकारो गेह ते कस न भेद कही दे। रहीमन असुआ नैन ढरी, रहीम दास जी कहते हैं असुआ, असुआ होते हैं आंसू, नैन ढरी, नैन यानी आंखों से, ढरी यानी ढलकना, ढरी का अर्थ होता है ढलकना, कि जिस प्रकार आंखों से आंसू ढलकते ही जिए दुख, जिए यानी हृदय, कि हृदय के दुख को प्रकट कर देते हैं, उसी प्रकार से जाही, जाही यानी जिसको, निकारो का अर्थ होता है निकालो, गेहते यानी घर से, कि जिसको घर से निकाल दिया जाए वह कहीं पर हमारा भेद कस न भेद कही दे, कि कस यानी कहीं, कहीं वह हमारा भेद किसी और को न बता दे। रहीम दास जी कहते हैं जिस प्रकार से आंखों से आंसू निकलते ही हृदय का दुख प्रकट हो जाता है, वैसे ही जिसको घर से निकाल दिया जाता है वह घर का भेद दूसरे को बता देता है। जिस प्रकार से विभीषण ने रावण की मृत्यु का जो भेद है वो राम को बताया था। इसलिए रहीम दास जी कहते हैं कि आंखों के आंसू जैसे हृदय के दुख को प्रकट करते हैं, ऐसे ही घर से निकाला हुआ व्यक्ति अपने घर के भेद को दूसरों के आगे प्रकट कर देता है। रहीमन निज मन की बिथा मन ही राखो गोय, सुनी अटले ही लोग सब बांट न ले हैं कोय। रहीमदास जी कहते हैं निज मन, निज यानी अपने मन की बिथा, बिथा यानी दुख, व्यथा, कि अपने मन के दुख को मन ही राखो गोय, गोय होता है छुपा कर, कि अपने मन में ही छुपा कर रखना चाहिए। सुनी अठिले हैं लोग सब, अठिले हैं यहाँ इस संसार में, कि इस संसार में सब लोग उसे सुन लेते हैं, बांटी न ले हैं कोई, लेकिन बांटने वाला कोई नहीं होता है। रहीम दास जी का कहना है बच्चों कि अपने मन के दुख को अपने मन में ही छुपा कर रखना चाहिए, कि सुनते तो सब लोग हैं उसको, उससे आनंद लेते हैं, लेकिन उसको दूर करने वाला कोई नहीं होता है। दीन सबन को लखत है दीन ही लखे न कोय, जो रहीम दीन ही लखे दीन बंधु सम होय। दीन सबन को लखत है, दीन यानी गरीब, सबन यानी सभी को, लखत यानी देखता है, कि गरीब मनुष्य जो होता है वो सभी को देखता है, दीन ही लखे न कोई, लेकिन गरीब को कोई नहीं देखता है। तो रहीमदास जी कहते हैं कि जो रहीम दीन ही लिखे, कि जो दीन ही यानी गरीबों को देखने लग जाए तो वो दीन बंधु के समान हो जाता है। कि गरीब मनुष्य तो सबकी ओर किसी न किसी उम्मीद से देखता है, लेकिन गरीब को जो है कोई नहीं देखता है। यदि गरीब को मनुष्य को लोग देखने लग जाएं, उसकी, उसके दुख को समझने लग जाएं, तो वो दीन बंधु के समान हो जाते हैं। दोनों रहीमन एक से जो लो बोलत नाही, जान परत है काक पिक ऋतु बसंत के माही। रहीमदास जी कहते हैं दोनों रहीमन एक से, कि दोनों ही एक जैसे होते हैं। जो लो बोलत नहीं, जो लो यानी जब तक, जब तक वो बोलते नहीं हैं। जान परत है काक पिक, काक होता है कौवा, पिक होती है कोयल, कि जान परत, जान यानी समझ में आना कि कौन कौवा है कौन कोयल है, ये हमें बसंत ऋतु के माही, माही यानी अंदर, कि बसंत ऋतु के आने पर ही हमें पता लगता है कि कौन सा कौवा है और कौन सी कोयल है। कि कोयल और कौवा दोनों एक जैसे होते हैं रंग रूप में, लेकिन जब तक वो बोलते नहीं हैं तब तक हमें इस चीज़ का आभास नहीं होता कि कौन सा कौवा है और कौन सी कोयल है। जब बसंत ऋतु आती है तभी हमें पता लगता है कि कौन सा कौवा है और कौन सी कोयल है। कहने का तात्पर्य ये है बच्चों कि कोई विपदा आने पर ही हमें पता लगता है कि कौन हमारा अपना है और कौन पराया है। जो संकट के समय में साथ दे वही सच्चा मित्र कहलाने के योग्य होता है। बड़े बड़ाई ना करे, बड़ो न बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मेरो मोल। कि बड़े बड़ाई ना करे, बड़ाई होता है प्रशंसा, बड़े यानी सज्जन पुरुष, कि जो सज्जन पुरुष होते हैं वो अपनी प्रशंसा कभी नहीं करते हैं। बड़ों न बोले बोल और बड़ी बड़ी बातें भी नहीं करते हैं। रहीम दास जी कहते हैं जिस प्रकार से हीरा कब कहे कि हीरा कब ये बात कहता है कि लाख टका मेरी कीमत है। कि जो उच्च कोटि के मनुष्य होते हैं वो अपनी प्रशंसा खुद नहीं, स्वयं कभी भी नहीं करते हैं और ना ही वो बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि उनकी उन उनके बारे में तो उनके कार्य से ही पता लगता है। जिस प्रकार से हीरा कब कहता है, हीरा इस बात को कभी नहीं कहता कि लाख टका मेरी कीमत है। उस हीरे की चमक से ही व्यक्ति उसको पहचान जाता है कि ये बहुत कीमती है। इसी प्रकार सज्जन पुरुषों के कार्य से ही, उनके उनके गुणों से ही उनकी पहचान हो जाती है। बिगड़ी बात बने नहीं, लाख करो किन कोय, रहीमन फाटे दूध को मथे न माखन होए। बिगड़ी बात बने नहीं, रहीमदास जी कहते हैं कि बिगड़ी हुई बात कभी बनती नहीं है। लाख करो किन कोई, चाहे लाख प्रयास क्यों न कर लिए जाएं। रहीमदास जी कहते हैं जैसे फाटे दूध यानी फटे हुए दूध को मथे, मथे यानी मथना, कि मथ कर माखन प्राप्त नहीं किया जा सकता। इसी प्रकार से एक बात जब बिगड़ जाती है तो फिर कितना भी प्रयास क्यों न कर लो, वो बात फिर बनती ही नहीं है। यानी सच्चा मित्र जो होता है, यदि मित्र में, मित्रता के अंदर कभी किसी प्रकार का कोई भेद आ जाता है तो उसमें गांठ पड़ जाती है। विपत्ति भय धन ना रहे, रहे जो लाख करोड़। कि विपत्ति यानी संकट, कि संकट आने पर धन ना रहे, कि धन भी नहीं रहता है, रहे जो लाख करोड़, कि जो लाखों करोड़ों भी हमारे पास थे संकट के समय में वो भी समाप्त हो जाते हैं। नभ तारे छिपी जात हैं, जो रहीम भय भोर। कि जिस प्रकार से नभ तारे छिपी जात हैं जो रहीम भय बोर। कि जिस प्रकार से आकाश में, नभ यानी आकाश में, आकाश में तारे छिप जाते हैं, रहीम भय बोर, रहीम दास जी कहते हैं कि जिस प्रकार भोर यानी सुबह, भय यानी होने पर, कि जिस प्रकार सुबह होने पर आकाश में से तारे सारे छिप जाते हैं, उसी प्रकार संकट आने पर, विपत्ति के समय में बहुत अधिक संपत्ति होने पर भी वो सारी नष्ट हो जाती है। कि संपत्ति चाहे कितनी भी क्यों ना हो, लेकिन यदि विपदा के समय वो काम नहीं आए तो उसकी कोई भी कीमत नहीं रहती है। उदाहरण अलंकार है, मांगे घटत रहीम पद कितो करो बड़ी काम, तीन पैग वसुधा करो तऊ बावने नाम। रहीमदास जी कहते हैं मांगे घटत पद, कि मांगने से मनुष्य का पद जो है वो घट जाता है। कितो यानी कितना भी, बड़ी यानी बड़ा, चाहे वो कितना भी बड़ा काम क्यों न कर ले। जिस प्रकार विष्णु भगवान ने तीन पैग वसुधा करो, तीन पैग की तीन पैग यानी पैर, की तीन पैर से वसुधा को, पूरी पृथ्वी को नाप दिया, फिर भी उनका नाम बावना, उन्हें बावना अवतार कहा जाता है। कि जिस प्रकार विष्णु भगवान ने राजा बलि के अहंकार को दूर करने के लिए बावना अवतार लिया था, और लेकिन बावना अवतार लिया, लेकिन राजा बलि से उन्होंने तीन पैर वसुधा, तीन पैर पृथ्वी मांगी थी, तीन पैर की भूमि मांगी थी, तो मांगने से उनका ना, मांगने के कारण उनका जो है पद क्या हो गया, घट गया था, इसीलिए उन्हें बावना अवतार कहा जाता है। तो रहीम दास जी का कहना है कि मनुष्य को कभी भी किसी से मांगना नहीं चाहिए, क्योंकि मांगने से ईश्वर का भी जब पद नीचा हो गया तो मनुष्य फिर कौन सी बड़ी चीज है। मान सहित विष खाए के शंभु भये जगदीश, बिना मान अमृत पिए राहु कटायो शीस। कि मान सहित विष खाए के, मान यानी सम्मान, कि सम्मान के साथ विष यानी जहर खाकर भी शंभु, शंभु यानी शिव जो है वो जगदीश कहलाए थे। कि शिव ने जब समुद्र मंथन हुआ था तो समुद्र मंथन के समय विष और अमृत दोनों ही निकले थे। तो जब देवताओं ने कहा कि इस विष को कहाँ पर डाला जाए, तो शिव ने कहा कि इस विष को मैं अपने गले में धारण करूँगा, और तभी से उनका नाम नीलकंठ कहलाया है। तो इसलिए कहते हैं कि सम्मान के साथ यदि शंभु ने, शिव ने जहर खाया तो उन्हें लोग जगदीश के नाम से, इस सृष्टि के पालनहर्ता के नाम से जानते हैं। लेकिन बिना मान अमृत पिए, कि बिना सम्मान के अमृत पीने पर भी राहु ने अपना शीश कटवा लिया था। कहने का तात्पर्य ये है बच्चों कि राहु राक्षस था और अमृत देवताओं को पिलाया जा रहा था, तो राहु ने देवताओं की पंक्ति में खड़े होकर छल के साथ विष पी लिया कि मैं अमर हो जाऊंगा, लेकिन फिर भी विष्णु भगवान ने उनके सिर को, उसके सिर को काट डाला था और उसका सिर जो है वो सदैव, उन्होंने कहा कि तुझे कभी मोक्ष की प्राप्ति नहीं होगी। इसलिए रहीम दास जी कहते हैं कि यदि सम्मान के साथ हमें कुछ भी करना पड़े तो वो भी हमारे लिए बहुत ही हमारे हमारे सम्मान की बात होती है। और यदि बिना मान के, बिना मान के यदि हमसे कोई, हमें कोई मिष्ठान भी डाले तो वो हमारे लिए अपमान की बात होती है। रहीमन जिह्वा बावरी कही गई सरग पताल, आपू तो कही भीतर रही जूती खात कपाल। रहीमन जिह्वा बावरी, रहीमदास जी कहते हैं जिह्वा यानी ये जीभ, ये जीभ जो है वो बावली होती है, ये स्वर्ग और पाताल दोनों को एक कर देती है। भी जो हमारी जिह्वा है उस जिह्वा से लोग हम स्वर्ग लोक का आनंद भी ले सकते हैं और उस जिह्वा के कारण ही हम पाताल लोक का भी में भी पहुंचने को तैयार हो जाते हैं। आपू तो कहीं भीतर रही, यानी जब यह अपने वश में रहती है, अपने वश में रहती है तो ये अपने अंदर यानी अपने भावनाओं को अच्छे और बुरे का ज्ञान करवा देती है। लेकिन यदि यह अपने आपे से यानी अपने आपे से जब ये बाहर हो जाती है तो जूती खात कपाल, तो मनुष्य कपाल यानी खोपड़ी, तो मनुष्य की खोपड़ी में जूतियां पड़ने की भी नौबत आ जाती है। कहने का तात्पर्य ये है कि इस जिह्वा के कारण ही मनुष्य अच्छा भी बन जाता है और इस जिह्वा के कारण मनुष्य बुरा भी बन जाता है। अमृत ऐसे वचन में रहीमन रिस की घास, जैसे मिश्रियों में मिली नीरस बांस की फांस। रहीमदास जी कहते हैं कि अमृत ऐसे वचन में रिस की घास की, अमृत जैसे वचन हैं कि बातें तो बहुत अच्छी हैं, बहुत ही लोगों के फायदे की बात है, लेकिन रिस रिस यानी क्रोध क्रोध की गांस, यदि उसमें क्रोध की मिलावट कर दी जाए तो फिर वह तो वही बात है जैसे मिश्री हूँ में मिली नीरस बाँस की फांस की, जैसे मिश्री में कोई लकड़ी का टुकड़ा जो है, फांस होता है टुकड़ा, कि जैसे मिश्री हम खा रहे हैं और मिश्री की में खाते समय मीठी मिश्री में लो कोई बाँस का लकड़ी का टुकड़ा मुँह में आ जाए तो उस मिश्री के स्वाद को ही ख़त्म कर देता है। ऐसे ही अमृत जैसे वचनों को यदि क्रोध से कहा जाए तो वो उन बातों के महत्व महत्व को कम कर देते हैं। इसलिए मनुष्य को सदैव मीठी वाणी का ही प्रयोग करना चाहिए। धन्यवाद।